हेलो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है अपना वो है Dental Caries, जिसको हम Tooth Decay भी बोलते हैं। तो आज स्टार्ट करते हैं Dental Caries. तो Dental Caries में टू पार्ट रहेंगे। फर्स्ट रहेगा structure of tooth and then we will see कि उसमें कैसे Dental Caries और टूथ का डिके होता है वो देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं स्ट्रक्चर। तो ये टूथ का स्ट्रक्चर है, इसमें जो पार्ट रहते हैं वो थ्री पार्ट वेरी इंपॉर्टेंट है, उनको अपने को सबसे पहले देखना है और उनके अकॉर्डिंग ही अपने को देखना है कि कैसे Tooth Decay होता है और कैसे सेंसेशन और जो सीवियर पेन होता है। तो सबसे आउटर मोस्ट जो पार्ट रहता है इसको बोलते हैं इनामल। ओके, इनामल ये सबसे इम्पोर्टेंट रहता है। ये सबसे अगर देखें तो बॉडी का हार्डेस्ट मटेरियल है, ये जो है वो हार्डेस्ट मटेरियल है इनामल। सेकेंड वन, इसके जैसे इनसाइड की तरफ देखेंगे अंदर की तरफ, तो ये जो पार्ट है इसको बोलते हैं डेंटाइन, इसको बोलेंगे डेंटाइन पार्ट। और बिल्कुल ये वाला पार्ट है डेंटाइन के अंदर वाला पार्ट, इसको बोलेंगे पल्प कैविटी। ओके, और पल्प कैविटी के अंदर आप देखोगे तो ये क्या है, ये सारे ये है नर्व्स और ब्लड वेसल्स। तो इसके अंदर रहते हैं नर्व्स एंड ब्लड वेसल्स। तो स्ट्रक्चर जो है सबसे पहले अपने को ध्यान रखनी है कि डेंटल जो टूथ की जो स्ट्रक्चर है वो अपने को ध्यान में होनी चाहिए। तो फर्स्ट जो आउटर मोस्ट, जो सबसे टफ कवर होता है, जो आउटर मोस्ट कवर होता है उसको बोलते हैं इनामल बोलते हैं। उसके अंदर वाले पार्ट को डेंटाइन बोलते हैं और उसके डेंटाइन के अंदर वाले पार्ट को पल्प कैविटी बोलते हैं। और पल्प कैविटी में क्या रहते हैं, नर्व्स और ब्लड वेसल्स रहते हैं। ओके, अब देखते हैं कि कैसे Dental Caries होता है, कैसे इनमें टूथ डिकेइंग होता है, तो वो नेक्स्ट वन अपन देखते हैं। तो ये अपना स्ट्रक्चर है टूथ का। तो इसमें जो आ, सबसे स्टार्ट करते हैं इम्प्रॉपर डेंटल केयर। अगर आपकी प्रॉपर केयर नहीं है किसकी, one minute, improper dental care, okay, improper dental care, तो क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो इम्प्रॉपर डेंटल केयर में क्या होगा कि जो बैक्टीरिया होंगे इन द माउथ वो क्या करेंगे, वो सारे बैक्टीरिया कौन से हैं, एनारोबिक टाइप है। तो अगर आपके खाने का पार्ट मीन्स शुगर कार्बोहाइड्रेट कहाँ पे है, यहाँ पे अटैच है, तो इन प्रेजेंस ऑफ बैक्टीरिया ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा।
एसिड में कन्वर्ट हो गया और आपकी डेंटल और आ, जो आपकी टूथ का जो है क्लीनिंग प्रॉपर नहीं है तो वहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगा, प्लाक फॉर्म हो जाएगा। सो यहाँ पे क्या होगा, प्लाक जो है इसको कंप्लीटली कवर कर देगा। ओके, तो प्लाक क्या करेगा, टूथ को कवर कर लेगा। अब ये जो आपका टूथ है वो कंप्लीटली कवर हो गया है। यहाँ पे क्या बना, शुगर की प्रेजेंस में एसिड बना और एसिड जो है वो किससे कवर हो गया, प्लाक के कारण। ओके, जिसका आपने टाइम टू टाइम क्लीन नहीं किया तो प्लाक के कारण एसिड जो है कवर हो गया और एसिड कवर हो गया तो अब जो है एल्कलाइन सलाइवा जो है वो एंटर नहीं कर पाएगा। अब जो है एल्कलाइन जो सलाइवा जो है, अगर एल्कलाइन सलाइवा अगर कब एंटर कर जाए तो इसको न्यूट्रलाइज कर लेगा, लेकिन इन प्रेजेंस ऑफ प्लाक ये एंटर नहीं करेगा, ये एंटर नहीं करेगा, जिसके कारण क्या होगा कि जो कैल्शियम प्रेजेंट है आपके टूथ के आउटर पार्ट में जो कैल्शियम है वो डिसॉल्व हो जाएगा। जो इनेमल का इनेमल का जो कैल्शियम पार्ट है वो डिसॉल्व हो जाएगा किसके साथ में, एसिड के साथ में। तो क्या हो जाएगा, dissolve dissolve the calcium from the enamel. तो इनामल का जो है कैल्शियम जो है वो डिसॉल्व हो जाएगा किसके साथ में, एसिड के साथ में, और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, formation of formation of cavity, small cavity. Cavity means type of hole. Okay, तो होल का फॉर्मेशन हो गया। अब होल का फॉर्मेशन होगा तो ये होल जो है वो कहाँ तक इन्फेक्ट कर लेगा, पल्प कैविटी तक। ये कहाँ पे तक बैक्टीरिया जो है अप्रोच कर लेंगे, पल्प कैविटी को। और पल्प कैविटी में क्या रहेंगे, नर्व्स और वेसल्स रहेंगे। तो इसके कारण क्या होगा, जैसे बैक्टीरिया और इन्फेक्शन जो है पल्प कैविटी तक पहुंचेगा तो वहां पे क्या होगा, इन्फ्ला इन्फ्लामेशन होगा, इन्फ्लामेशन एंड क्या होगा, सीवियर पेन होगा। ओके, तो ये है पूरा इसका Tooth Decaying और अपन कह सकते हैं Dental Caries. तो वापस एक बार स्टार्ट से देख लेते हैं कि होता क्या है। यहाँ पे ये जो है, ये जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, इसको बोलते हैं इनामल।
इसके अंदर वाला पार्ट है इसको बोलेंगे डेंटाइन और ये है पल्प कैविटी। इन तीनों को अच्छे से समझ लो। First one outer most is enamel, जो सबसे हार्डेस्ट होता है, बोन से भी टफ होता है ये। तो सबसे हार्डेस्ट मटेरियल जो बॉडी में होता है वो कौन सा रहता है? इनामल रहता है। उसके अंदर वाला रहेगा डेंटाइन, ये बोन की तरह स्ट्रांग होता है, और उसके अंदर रहेगा पल्प कैविटी जिसमें सारी नर्व्स और ब्लड वेसल्स होते हैं। उसके बाद में अपन देखते हैं कि कैसे कैविटी का फॉर्मेशन होता है और कैसे जो सीवियर पेन सेंसेशन जो होता है वो कैसे होता है। तो फर्स्ट वन क्या है, यहाँ पे सपोज करो आपने खाना खाया और यहाँ पे क्या है, फूड मटेरियल है। Food material means type of carbohydrate, type of carbohydrate. Okay, तो in presence of bacteria, in presence of bacteria यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया एसिड का फॉर्मेशन हो गया। ओके, एसिड का फॉर्मेशन हो गया और इसको फिर कवर किसने किया, इसको कवर कर दिया एक, ये आपका प्लाक बना दिया। ओके, तो ये इसने कवर कर दिया, कवर कर दिया। तो अब इसके अंदर जो है आपका सलाइवा जो है, सलाइवा जो है वो एंटर करेगा नहीं। अब सलाइवा जो है वो एंटर करेगा नहीं। सलाइवा कैसा होता है, एल्कलाइन। अगर एल्कलाइन सलाइवा उसके अंदर एंटर करेगा नहीं तो एसिड जो है वो न्यूट्रलाइज नहीं होगा। जब न्यूट्रलाइज नहीं होगा तो एसिड किसके साथ रिएक्ट करेगा, कैल्शियम के साथ में, और इसको क्या कर देगा, डिसॉल्व कर देगा। ओके, और डिसॉल्व करने के बाद में क्या फॉर्मेशन हो जाएगा, यहाँ पे कैविटी बन जाएगी। कैविटी, आ, इसको मैं बना देता हूँ ऐसा, ये बन गई आपकी कैविटी। यहाँ पे क्या बन गई, कैविटी बन गई। अब कैविटी बन गई तो अब यहाँ पे जो एसिड का फॉर्मेशन है वो कंटिन्यू होगा। यहाँ पे प्लाक की प्रेजेंस में जो है बैक्टीरिया है वो इजीली क्या हो जाएंगे, प्रोपोगेट होंगे, वो ज़्यादा मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और उसके साथ में क्या कैविटी का होल जो है वो किसको क्रॉस कर लेगा, डेंटाइन पार्ट को। किसको क्रॉस कर लेगा, डेंटाइन पार्ट को। अब देखो ये, ये जो है कैविटी वो कहाँ तक पहुंच गई, now this one enter into pulp cavity, this one is pulp cavity. तो पल्प कैविटी तक जैसे ही ये कैविटी बढ़ जाएगी आपकी, तो यहाँ पे इन्फेक्शन किसका होगा, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाएगा। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के बाद में यहाँ पे क्या है, यहाँ पे नर्व्स एंड ब्लड वेसल्स है।
तो नर्व्स एंड ब्लड वेसल्स में क्या आ जाएगा, सेंसेशन आ जाएगा, उनमें फिर पेन होगा, इसमें इन्फ्लामेशन का प्रोसेस होगा। इन्फ्लामेशन मीन्स अपन थ्री कैरेक्टर से डिनोट कर सकते हैं कि रेडनेस, पेन, स्वेलिंग। तो सूजन और पेन काफ़ी ज़्यादा होगा, तो वो जो होगा वो सीवियर पेन होगा। किसके कारण? इन्फ्लामेशन और इन्फेक्शन ऑफ बैक्टीरिया के कारण। तो यहाँ पे क्या होगा, सीवियर पेन होगा। और यहाँ पे जो बैक्टीरिया रहेंगे, यहाँ जो कैविटी एसिड फॉर्मेशन के लिए जो बैक्टीरिया रहेंगे वो कौन से बैक्टीरिया रहेंगे, एनएरोबिक टाइप ऑफ बैक्टीरिया। यहाँ पे बैक्टीरिया कौन से होंगे, बैक्टीरिया कौन से होंगे, anaerobic, anaerobic type of bacteria, जिसके कारण क्या करेंगे, कार्बोहाइड्रेट से रिएक्ट करके वो क्या फॉर्म करेंगे, एसिड। और एसिड फॉर्मेशन के कारण एसिड जो है वो रेस्पॉन्सिबल है किसके लिए, कैविटी फॉर्मेशन के लिए। तो कैविटी फॉर्मेशन किसके थ्रू हो रही है, एसिड के थ्रू। और एसिड कौन बना रहा है, बैक्टीरिया बना रहा है। किसके थ्रू, कार्बोहाइड्रेट के थ्रू। और कार्बोहाइड्रेट से जो एसिड हो रहा है वो न्यूट्रलाइज हो सकता है किसके थ्रू, एल्कलाइन सलाइवा के थ्रू। बट वो क्या नहीं हो रहा है, एंटर नहीं हो रहा किसमें, कैविटी में। क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो गया, प्लाक का फॉर्मेशन हो गया, जिसके कारण वो एंटर नहीं हो पा रहा और जिसके कारण ये जो कैविटी है वो डीप होती जा रही है, डेप्थ में जा रही है। और यहाँ पे फिर नर्व्स और वेसल्स, ब्लड वेसल्स की प्रेजेंस में क्या हो रहा है, इन्फ्लामेशन प्रॉब्लम हो रहा है एंड देन सीवियर पेन हो रहा है। तो ये था Tooth Decay और Dental Caries. आई होप आपको ये वीडियो समझ में आएगा। Okay, so next one topic respiration we will take in next video. Have a nice day, bye bye.